जिज्ञासा का कोई अंत नहीं होता। हम इसे जितना समझने की कोशिश करते हैं ये उतनी ही बढ़ती जाती है। इसी कड़ी में आइए कुछ और इंटरेस्टिंग तथ्यों को समझने की कोशिश करते हैं, जो आपने सुने तो ज़रूर होंगे पर शायद ही कभी इन पर गौर किया होगा। क्या आप जानते हैं फॉल या फिर विंटर के सीज़न में कुछ पेड़ों की पत्तियां अपना रंग क्यों बदलती हैं? ऐसा दरअसल पत्तियों में पाए जाने वाले केमिकल पिगमेंट्स के रंग बदलने के कारण होता है। पत्तियों में सामान्यतः चार प्रकार के कलर पिगमेंट्स पाए जाते हैं: क्लोरोफिल, ज़ैंथोफिल्स, कैरोटेनॉइड्स और एंथोसाइनिन्स। गर्मियों में दिन जब लंबे होते हैं, सूर्य प्रकाश की अधिकता में पत्तियां क्लोरोफिल्स का निर्माण करती हैं, जो कि हरे रंग का होता है और फोटोसिंथेसिस के लिए आवश्यक तत्व होता है। फोटोसिंथेसिस वो प्रक्रिया होती है जिसके द्वारा पेड़ पौधे अपने लिए ऊर्जा का निर्माण करते हैं। जैसे जैसे गर्मियों का मौसम सर्दियों की तरफ अपने कदम बढ़ाता है, दिन की लंबाई भी धीरे धीरे कम होने लगती है और सूर्य के प्रकाश में निरंतर कमी आने लगती है। पेड़ पौधे वातावरण में आए इस बदलाव के प्रति सेंसिटिव होते हैं और ये एक संकेत होता है कि वे अब आने वाली ठंड के लिए तैयार हो जाएं और वे धीरे धीरे क्लोरोफिल का निर्माण करना कम करने लगते हैं और पत्तियों का हरा रंग अब धीरे धीरे पीले, नारंगी, गुलाबी और फिर चटक लाल रंग में बदलने लगता है। क्या आप जानते हैं LPG cylinder से गैस लीक होने पर हमें तुरंत पता कैसे चल जाता है? LPG या liquified petroleum gas दरअसल प्रोपेन या फिर ब्यूटेन गैस होती है, जो कि फिजिकली ऑर्डरलेस होती है, यानी जिसकी अपनी कोई गंध नहीं होती। चूँकि घरेलू उपयोग के लिए अत्यधिक उपयुक्त और किफ़ायती होने के कारण इस गैस का उपयोग बहुतायत से होता है, इसलिए इसे उतना ही सुरक्षित भी होना चाहिए। चूँकि ये गैस गंधहीन होती है, यदि किसी कारणवश यह गैस लीक हो जाए तो हमें इसका पता नहीं चलता और यह किसी बड़े हादसे का कारण बन सकती है। गैस के इसी भौतिक गुण को ध्यान में रखते हुए और इसे सुरक्षित बनाने के लिए बॉटलिंग से पूर्व इसमें एक अन्य रासायनिक यौगिक मिलाया जाता है, जिसे ethyl mercaptan कहा जाता है। यह एक पारदर्शी ऑर्गेनिक कंपाउंड होता है जिसकी अपनी एक विशिष्ट गंध होती है और LPG के साथ जलने पर यह कोई अतिरिक्त हानिकारक तत्व उत्पन्न नहीं करता। तो दोस्तों, गैस लीक होने की जो गंध हमें आती है वह दरअसल इसी ethyl mercaptan की होती है, जो लीक होने की स्थिति में हमें अलर्ट कर देता है। क्या आप जानते हैं गालों पर dimple क्यों पड़ते हैं?
गालों पे पड़ने वाले डिम्पल, जिन्हें हिलकोरे भी कहा जाता है, आप सभी ने देखे होंगे, मगर क्या आप जानते हैं कि ये डिम्पल या हिलकोरे होते क्यों हैं? डिम्पल दरअसल एक प्रकार की एनोमली या आसान भाषा में कहिए तो एक प्रकार की विसंगति होती है, जो कि गालों की मसल्स में पाई जाती है और हंसने या फिर मुस्कुराने पर नजर आती है। गालों में पाई जाने वाली यह डिफॉर्मिटी या एनोमली अनुवांशिक होती है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जीन्स के द्वारा स्थानांतरित होती रहती है। क्या आप जानते हैं decompression sickness या बैंड्स क्या होता है? जब कोई डाइवर गहराई में गोता लगाता है तब वह श्वसन के दौरान अतिरिक्त ऑक्सीजन और नाइट्रोजन का उपयोग करता है। डाइव के दौरान शरीर ऑक्सीजन का उपयोग तो कर लेता है, परंतु हाई प्रेशर के कारण नाइट्रोजन खून में डिसॉल्व हो जाती है और जब डाइवर सतह की तरफ तेजी से ऊपर आता है तो अचानक से दबाव कम होने के कारण खून में घुली हुई नाइट्रोजन गैस बुलबुलों के रूप में खून और टिश्यूज से बाहर निकलने लगती है, जो कि बेहद तकलीफदेह होता है। मेडिकल भाषा में इस स्थिति को बैंड्स या फिर decompression sickness कहा जाता है और असहनीय दर्द के कारण व्यक्ति सीधा खड़ा भी नहीं हो पाता और इसलिए इसे बैंड्स कहा जाता है। सामान्यतः ये स्थिति गहराई में गोता लगाने के दौरान देखी जाती है और इसलिए इसे divers disease कहा जाता है। डाइव के बाद बैंड से बचने के लिए गोताखोरों को प्रेशराइज्ड डिकम्प्रेशन चैम्बर में काफ़ी समय बिताना पड़ता है, जिससे खून में घुली हुई नाइट्रोजन गैस धीरे धीरे बाहर निकल सके। चूँकि नाइट्रोजन की तुलना में हीलियम खून में कम डिसॉल्व होती है, बैंड से बचने के लिए स्कूबा डाइविंग के दौरान ऑक्सीजन के साथ हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, FactCrux का ये एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं और यदि ये एपिसोड आपको पसंद आया होगा तो इसे लाइक ज़रूर करें और शेयर करें। यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना न भूलें। तो चलिए मिलते हैं नए एपिसोड में कुछ नए और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के साथ।